Hello my dear students, कैसे हैं आप सब? I hope you will fit and fine. We are studying about history, our history.
तो कल हम पढ़ रहे थे जो जे एस मिल था, उसने उसने कहा कि जो ब्रिटिश है, इनकी जो सभ्यता है, सिविलाइजेशन है, उसकी तुलना में, यूरोप की तुलना में जो भारत की सिविलाइजेशन है, सभ्यता बहुत ही पीछे है। और उसने कहा कि जो ब्रिटिश है इसको चाहिए कि पूरे देश को, पूरे जो भारत देश है इस पे कब्जा कर ले और यहाँ अपनी सभ्यता जो इसकी एजुकेशन है उसको लागू करे। In this idea of history, इतिहास की इस धारणा में, इस विचारधारा में, British rule represent all the forces of progress and civilization. तो जो ब्रिटिश शासन था वो अंग्रेजी शासन, प्रगति और सभ्यता का प्रतीक था। अगर हम इतिहास की इस धारणा की बात करें जो जे एस मिल ने बताई है, तो इसके हिसाब से जो ब्रिटिश का शासन था वो प्रगति और सभ्यता का प्रतीक था। The period before British rule, वो समय जब ब्रिटिश रूल नहीं था हमारे देश में, वॉज वन ऑफ डार्कनेस, तो वो अंधकार का दौर था। Can such a conception be accepted today? क्या इस तरह की विचारधारा को हम स्वीकार कर सकते हैं? In any case can we refer to any period of history as Hindu और मुस्लिम? क्या इतिहास के किसी दौर को, किसी भी पर्टिकुलर पीरियड को हम हिंदू या मुसलमान का दौर कह सकते हैं? Did not a variety of faiths exist simultaneously in these periods? क्या इस दौर में जो कई सारे धर्म थे वो एक साथ नहीं चलते थे? जिस समय के इतिहास की बात हो रही है तो क्या उस समय दूसरे और धर्मों के लोग थे वो एक साथ नहीं चलते थे, नहीं रहते थे? Why should we characterize an age only through the religion and not the rulers of the of the time? किसी युग में केवल उस समय के शासकों के धर्म के हिसाब से तय करने की जरूरत क्या है? Why why should be characterize an age only through the religion of the rulers of the time? हम उस समय के शासक का क्या धर्म था, किस धर्म का मानने वाला था, हम उसी के हिसाब से हिस्ट्री को क्यों तय करते हैं? To do so is to suggest that the lives and practices of the other do not really matter. क्या उस समय जो दूसरे लोग थे, दूसरे धर्मों के मानने वाले, क्या उनके जीवन और जीवन जीने के जो तरीके थे उनका कोई महत्व नहीं, कोई इंपॉर्टेंस नहीं? क्या दूसरे राजा की अपेक्षा भी तो बहुत लोग रहते थे समाज में, तो वो किस धर्म को मानते थे, किन प्रथाओं का पालन करते थे, तो उनका कोई महत्व नहीं है।
We should also remember that even rulers in ancient India did not all share the same faith. हमें ये भी याद रखना है कि जो एनिशियंट भारत में जो शासक हुए हैं उनका भी कोई एक धर्म नहीं होता था। Did not all share the same faith means ऐसा नहीं कि जितने भी शासक हुए हैं वो एक ही धर्म के हुए हैं या एक ही धर्म को मानने वाले हुए हैं। Moving away from British classification, अगर हम जो अंग्रेजों द्वारा वर्गीकरण बताया गया है इतिहास का, ठीक है, जो अंग्रेज इतिहासकार हुए हैं उनसे हट के बात करें, historians have usually divided Indian history into ancient, medieval and modern. तो जो अंग्रेज इतिहासकार हैं उनके इतिहास की हम बात ना करें, जिस हिसाब से उन्होंने इतिहास को बनाया है, हमें बताया है हिंदू मुस्लिम के तौर पे बांट के, इसके हम उलट बात करें, इसके अपोजिट बात करें, तो हमारे यहाँ जो इतिहासकार हुए हैं उन्होंने इतिहास को अपने हिसाब से डिवाइड किया है, किसमें, ancient history, medieval history and modern history. इसमें पर्टिकुलर किसी धर्म या जाति को लेकर बात नहीं की है। This division too has its problem. इस डिवीजन में भी क्या है, अपनी समस्याएं हैं। It is a periodization that is borrowed from the West where the modern period was associated with the growth of all the forces of modernity, जैसे science, reason, democracy, liberty and equality. तो इसकी अपनी क्या समस्याएं हैं? इतिहास को हमने जो इन अलग-अलग ग्रुप्स में बांटा है, तो यह समझ भी कहाँ से आई है, इसको हमने कहाँ से अडॉप्ट किया है, वेस्टर्न से, पश्चिम से अडॉप्ट किया है, बोरोड फ्रॉम the waste. पश्चिम में जो मॉडर्न टाइम है, ठीक है, उसमें science, reason, democracy, liberty, equality, इसको आधार माना गया है। जो वेस्टर्न हिस्ट्री है जिसको हमने आधार मान के अपने इतिहास को डिवाइड किया है, तो वहाँ का जो इतिहास है वो साइंस, रीजन, डेमोक्रेसी आदि इनको आधार मान के लिखा गया है। तो हमने इसको भी कहाँ से किया, कॉपी किया है, वहीं से कॉपी किया है। Medieval was a term used to describe a society where these features of modern society did not exist. जो हम मिडिवल इतिहास बताते हैं, तो मिडिवल इतिहास का मतलब ये कि समाज का वो अंग, वो हिस्सा जहां जो आधुनिक सुविधाएं हम यूज करते हैं, जिनको ये आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी, जिस समय आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी, उसको हम मिडिवल हिस्ट्री में रखते हैं, और जो आधुनिक सुविधाएं यूज करते हैं इसको हम मॉडर्न हिस्ट्री में रखते हैं। Can we uncritically accept this characterization of the modern period to describe the period of our study? जो ये विशेषता बताई गई है, ये जो अवधारणा बताई गई है, क्या हम इसको अपनी स्टडी के लिए जो मॉडर्न हिस्ट्री है इसकी अवधारणा को बिना कुछ सोचे समझे अडॉप्ट कर सकते हैं, अपना सकते हैं? As you will see in this book, अगर आप इस बुक में देखेंगे, under British rule people did not have equality, freedom और लिबर्टी। इसी अध्याय में देखेंगे जिस समय ब्रिटिश शासन हुआ करता था उस समय अंग्रेजों के शासनकाल के दौरान में लोगों में समानता, स्वतंत्रता या उनको किसी बात की आज़ादी नहीं थी। Nor was a period one of economic growth and progress, और न ही आर्थिक विकास और प्रगति का दौर था। Many historian therefore refer to this period as colonial. इसलिए बहुत से इतिहासकारों ने इस युग को औपनिवेशिक युग कहा है, कॉलोनियल पीरियड का पीरियड कहा है। What is colonial? Colonial होता क्या है, औपनिवेश क्या होता है? In this book you will read about the way the British came to conquer the country and establish their rule. इस बुक में आप पढ़ेंगे कि कैसे अंग्रेज हमारे देश में आए, यहाँ लोगों को हराया, जो हमारे यहाँ के राजा थे, स्थानीय शासक, उनको हरा के अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया, अपना शासन स्थापित कर लिया। सब्जुगेटिंग लोकल नवाब एंड राजाज, स्थानीय राजाओं को हरा के, नवाबों को हरा के यहाँ अपना शासन स्थापित कर लिया। You will see how they establish control over the economy and society, collected revenue to meet all their expenses, bought the goods they wanted at low price, produced crops they needed for export, and you will understand the change that came about as a consequence. और आप पढ़ेंगे इस बुक में कि किस तरह उन्होंने भारत की जो अर्थव्यवस्था थी, समाज था, उस पर कंट्रोल कर लिया, नियंत्रण कर लिया, और अपने जो उनके खर्चे होते थे, ठीक है, उनको निपटाने के लिए क्या किया उन्होंने, Collected land revenue to meet their expenses. अपने खर्चों को निपटाने के लिए, पूरा करने के लिए उन्होंने कर वसूले। Bought the goods they wanted at low price, और जिन सामानों को चाहते थे उनको उन्होंने कम मूल्य में खरीदा। Produced crops they needed for export, और जिन फसलों की उनको आवश्यकता होती थी उनकी खेती करवाई ज़बरदस्ती। And you will understand the changes that came about as a consequence. ठीक है, तो जो परिवर्तन आए, जो बदलाव आए, ठीक है, तो इनको आप पढ़ेंगे। परिणाम स्वरूप जो इन लोगों ने कोशिशें की उसके जो परिवर्तन आए उसके बारे में भी आप पढ़ेंगे। You will also come to know about the changes British rule brought about in values and tastes, custom and practices. और जब ये हमारे देश में आए तो इन्होंने यहाँ के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव भी आए। इसी सिस्टम को, इसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? औपनिवेशीकरण कहा जाता है। When the subjugating of one country by another leads to these kinds of political, econom-, economic, social and cultural changes, we refer to this process colonization. ठीक है, तो जब हमारे समाज में राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस पूरी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? कोलोनाइजेशन कहते हैं, औपनिवेशीकरण कहते हैं। ठीक है, हम अपना सब फॉरगेट करते जा रहे हैं, भूलते जा रहे थे और वो अपनी चीज़ों को हमारे ऊपर ज़बरदस्ती लागू करते जा रहे थे। इसी प्रोसेस को, इसी प्रक्रिया को हमने औपनिवेश नाम दिया है, औपनिवेशीकरण कहा है इसे। You will however find that all classes and groups did not experience these changes in the same way. ये भी आप जानेंगे कि जितने भी वर्ग थे, जितने भी समूह थे, इन सभी में एक ही प्रकार से बदलाव नहीं आए। These changes in the same way did not experience. That is why the book is called Our Past in the Our Pasts in the plural. इसीलिए हम इस किताब को क्या कहते हैं? हमारे अतीत, यानी इसका प्लूरल फॉर्म कई सारे अतीतों पे ये केंद्रित है। एक अतीत नहीं, बहुत सारे बीते हुए समय, इसीलिए इसको प्लूरल फॉर्म में रखा गया है। ठीक है, पीछे की कक्षा में आपने पढ़ा होगा। How do we know, हम कैसे जानते हैं? What sources do historian use in writing about the last 250 years of Indian history? जो हमारे भारत का इतिहास है लास्ट 250 ईयर साल का, इसको लिखने के लिए जो इतिहासकार है वो कौन से सोर्सेस को यूज करते हैं?
एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूस रिकॉर्ड, प्रशासन क्या करता है, ये रिकॉर्ड को प्रोड्यूस करता है। One important source is the official record of the British administration. एक जो, अ, बहुत ही इम्पोर्टेंट रिकॉर्ड है इतिहासकारों का, वो अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किए गए रिकॉर्ड, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिकॉर्ड है हमारे इतिहासकारों के लिए। The British believed that the act of writing was important. इतिहासकार ऐसा मानते थे कि चीज़ों को लिखना इन राइटिंग वॉज इम्पोर्टेंट, ये महत्वपूर्ण है। Every instruction, plan, policy, decision, agreement, investigation had to be clearly written up. कोई भी घटना हो, कोई योजना हो, कोई फैसला हो, जांच हो, ठीक है, तो उसको इनके हिसाब से साफ-साफ लिखना बहुत ज़रूरी था। Once this was done, things could be properly studied and debated. एक बार इनको कर लिया जाता था तो उन चीज़ों पे पर्टिकुलर अध्ययन किया जाता था और बहस की जाती थी, डिबेट की जाते थे। This conviction produced an administrative culture of memos, noting and reports. इस समझदारी के चलते जो ज्ञापन होता था या टिप्पणी होती थी, ठीक है, उसके कल्चर ऑफ मेमोज, ये प्रतिवेदन की एक प्रथा शुरू हुई, संस्कृति पैदा हुई। The British also felt that all important documents and letters needed to be carefully preserved. British भी ऐसा मानते थे कि जितने भी महत्वपूर्ण दस्तावेज हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, लेटर्स हैं, ठीक है, इनकी आवश्यकता है और इनको सुरक्षित रूप से रखा जाना भी जरूरी है। So they set up record room attached to all administrative institution. इसलिए उन्होंने एक रिकॉर्ड रूम की स्थापना शुरू की जहां पे सारे दस्तावेज रखे जा सके। The village tehsildar's office, the collectorate, the commissioner's office, the provincial secretaries, the law courts all had their record room. जितने भी, अ, डिपार्टमेंट हैं सभी में क्या होता है कि एक रिकॉर्ड रूम होता है। Specialized institution like archives and museums were also established to preserve important records. और जो महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट दस्तावेज होते थे, होते थे उनको रखने के लिए अभिलेखागार के अलावा जो रिकॉर्ड रूम बनाए, इनके अलावा आर्चीव्स एंड म्यूजियम्स भी बनाए गए, ठीक है, जहां पे महत्वपूर्ण दस्तावेजों को रखा जा सके, लोग उनको देख सकें, जान सकें।
Letter and memos that moved from one branch of the administration to another branch. The early years of the 19th century can still be read in the archives. और जो बहुत सारे दस्तावेज जो 19वीं शताब्दी के शुरुआत में अंग्रेज़ों की एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में जाते थे, इनको आज भी आप आर्चिव्स में देख सकते हैं, जो अभिलेखगार है उनमें देख सकते हैं। You can also study the notes and reports that district official prepared or the instruction and directive that were sent by official at the top of provincial administrator. और जो इनके दस्तावेज होते थे जिलाधिकारियों द्वारा तैयार किए गए या इनके ऊपर जो ऑफिसर्स बैठे रहते थे उनके द्वारा जो दिशा निर्देश होते थे या दूसरे जो प्रशासनिक इकाइयाँ होती थीं, ठीक है, उनको क्या किया जाता था, instructions and directive that were sent to official at the top of provincial administrative. तो इनको आप देख सकते हैं आज भी, इनको समझ सकते हैं इनका क्या वर्क होता था और कैसे इनको प्रिपेयर किया जाता था। In the early years of the nineteen century, 19वीं शताब्दी के शुरुआत में ही, these documents were carefully copied out and beautifully written by calligraphics. 19वीं की शताब्दी के शुरुआत में इनको जो कैलीग्राफिक्स होते थे, ठीक है, उनके द्वारा दोबारा से सुंदर सुंदर लिखा जाता था, कॉपी किया जाता था। That is by those who specialize in the art of beautiful writing, ठीक है। और ये लिखता कौन था? जिनको लिखने की कला थी, सुंदर राइटिंग जो लिख लेते थे वो इनको कॉपी करते थे, लिखते थे। By the middle of nineteen century with the spread of printing, 19वीं शताब्दी के मध्य तक जब प्रिंटिंग का बहुत अधिक विस्तार हो गया, multiple copies of this record were printed, तो इन रिकॉर्ड्स की बहुत सारी जो कॉपीज थी उनको प्रिंट किया गया। As proceedings of each government department, और प्रत्येक जो गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स हुआ करते थे उनको इसमें प्रोसीड किया गया, भिजवाया गया। तो इस प्रकार जो गवर्नमेंट दस्तावेज होते थे तो उनकी कई सारी जो प्रतियां हैं, कॉपीज़ हैं, वो अब मिलने लगी थी, उनको लोग रख रहे थे। ओके।